हाई गाईज, वेलकम बैक टो ओके नाओ वाट, मैं हूँ भाविका बसी, सो आज मैं आपको लेके आए हूँ दी बी एच, दी बोट हाउस, विद्याधर नगर जैपूर के विक्या एरिया में है दी बोट हाउस, यहां पर आप मेरे पीछे देख रहे हैं, यहां पर प्रोज सू यह है dbh dbosat house, dbosat house is truly committed to excellence, यहां कार बॉटा लोकेद् आपनी यहां आपनी हॉस्पिल, विद्याधर नगर जैपूर This venue has a refreshing vibe which is welcoming और यहां का decor भी मुझे बहुत ही well designed लगा आप यहां पर pool parties कर सकते हैं swimming classes ले सकते हैं या फिर कोई function के लिए call करके booking कर सकते हैं मैं आपको यहां का office दिखा रही हूँ इस time और number जो है office का वो मैं description box में दे रही हूँ वहां पर call कीजिए और book कीजिए इस venue को अपनी next party के लिए मैं आपको लेके जा रही हूँ दी बोट हाउस के swimming pool में जहां पर instructor है उस सिखा रही है चोटे चोटे बचों को swimming आप मेरे पीछे देख रहे हैं guys यह swimming pool है और यहां पर trainer हर शाम को आते हैं training देने के लिए बच्चों को यह देखिए underwater swimming सिखाते हैं उनको यह देखिए चोटे-चोटे बच्चे enjoy कर रहे हैं swimming सीख रहे हैं यहां के swimming pool में आपका आ पतुछिण क्रिस्टल क्लियर पानी मिलेगा ग्रेट स्विमिंग क्लास सेशन फोर किड्स एंड आडल्स एंड बेस्पार्ट पता है क्या है यहां की ते डोंट यूज हामफुल केमिकल्स तू टू टू टिस वाटर दे यूज फिट करी और आप रिलाक्स कर सकते हैं अगर आपका बच्चा यहां पर स्विमिंग सीक रहा है तो आप अराम से बैठिये उनको स्विमिंग सीखते हुए देखिये अन्ड जस्ट रिलाक्स अब मैं आपको ऊपर लेके जाती हूं और ऊपर से आपको पूरा दी बोट हाउस का व्यू दिखाती हूँ चलिए Great Ambience with Amazing Greenery D-Boat House का एक बहुत ही strict rule है वो ये कि they don't allow stags to party here सिफ़ couples, या families, या फिर girls का group ही यहाँ पाटी कर सकता है या फिर swimming session ले सकता है आपको एक बात बताओ, मुझे ना D-Boat House से बिलकुल गोवाली feel आ रहे थी Actually, जब हम लोग घूमने कहे थे ना South Goa, तो वहाँ जिस resort में हम लोग stay किया था हमने मतलब ऐसी vibes ही आ रहे थी मुझे D-Boat House से So guys, यहाँ पर disc भी है, कोई party कर सकते हैं या फिर कोई और celebration अगर आप यहाँ एंजॉइ करना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं D-Boat House में Disc was cool आज actually कोई party नहीं थी यहाँ पर, इसलिए आराम से मैं यहाँ पर shoot कर पाई वनना थोड़ा सा मेरा shoot करना difficult हो जाता और disc के अंदर ही कुछ seating arrangement भी किया हुआ है अगर आप dance करते करते थोड़ा सा rest करना चाहते हैं तो यहाँ आप बैठी आराम से and decor मुझे काफी अच्छा लगा, disc का भी तो अभी मैं आपको लेके जाती हूँ D-Boat House के open bar में जी हाँ, यह है DBH का open bar disc के बाहर ही यह बार का beautiful सा setup दिया गया है which is quite impressive मतलब एक तरफ pool, एक तरफ disc और आप आराम से enjoy कीजिए अपनी drinks को यहां आप अपनी party के लिए अपनी choice के हिसाब से decorators ला सकते हैं to enhance the beauty of this venue यहां से लेके मुझे यहां यह सारे tables नजर आ रही हैं, chairs और यह सब है sitting arrangement यहां किया हुआ है बाहर से आईए, आप अपना swimming sessions लीजिए उसके बाद disc enjoy कीजिए और अगर आप snacks यहां बैट के enjoy करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं बहुत ही प्यारा सा setup दिया गया है यहां पर आप मेरे पीछे देख रहे हैं इस side भी है, उस side भी मैंने आपको बताया फिलहाल तो डीवोट हाउस का restaurant working नहीं है इसलिए catering के लिए भी आप बाहर से ही caterers arrange कर सकते हैं और आपके event को एक fun and memorable affair बनाने की responsibility डीवोट हाउस की प्रोजेक्टर अभी यहां पर पूरी तरह से ready नहीं है अभी work चल रहा है, यह देखें, यहां पर पूरा प्रोजेक्टर बनाया जाएगा प्लस यह सामने जो है, यह sitting arrangement है यह देखें, अभी पूरी तरह यह भी complete नहीं है यह हो रहा है, work in progress है This venue is super relaxing and will definitely add value to your event So guys, यह था मेरा आज का व्लॉग मैं आज आपको लेकर आई, the boat house I hope आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा अब मैं मिलूँगी आप से next week, next Tuesday को कुछ उन्या कुछ और इंट्रस्टिंग लेकर आऊंगी आपके साथ शेयर करोंगी, जैपूर को थोड़ा सा और एक्स्प्लोर करोंगी आपके साथ Till then, stay safe and keep asking your life Okay, now what?